नमस्कार आप देखरें नेक्सन स्पीचोल आपके साथ मैं हूरीना इस भागदूर पर इस जिंदगी में मनुश्य को कहीं भी सकून नहीं होता है क्योंकि वह हर पल धन प्राप्त करने के चाहत से बटकता रहता है अपने परिवार के उन्नतियों समृद्धी के लिए लगात को सब्सक्राइब के बाफ़ते लिए इस मचे करना चाहिए अबने जाने कैसे पार वास्तों के इनुसार विवस्ती करना चाहिएए आईए जाने कैसे बैडरूम के दरवाजे के सामने कभी भी पलंग नहीं लगाना चाहिए बैडरूम में रादा कृष्ण के तश्वीर पर छोड़ कर किसी अन्य देवी देवताओं धार्मिक शिद्र नहीं लगाने चाहिए खुलते बंद होते समय आवाज नहीं करना वास्तु के अनुसार कमरें के प्रवेज दुआर के सामने वाली दिवार को भागया और संपत्ति का स्थान माना जाता है इसलिए अगर इस दिवार में कोई भी दरार हो तो उसे तुरंट चीक करा लेना चाहिए अगर आपको हमारी जानकर इच्छी लगी हो तो कमंट करकर जबर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और हमारे आने वाले वीजियो इसके ब्रेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें साथी बेल आइकन दबाना ना भूले